हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए देखते हैं कल Expiry के दिन Bank Nifty और निफ्टी के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, पहले हम देखेंगे Bank Nifty और उसके बाद देखेंगे निफ्टी। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो अगर आप लोगों को इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक करें, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं Bank Nifty. तो देखिए दोस्तों, आज के दिन bank Nifty gap up opening हुई थी और उसके बाद ये वाला जो मूवमेंट है हम लोगों ने यहाँ पर कैप्चर किया था और उसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल साइडवेज के अंदर फंस चुकी थी, जो कि एक बिगिनर के लिए ऐसा मार्केट बिल्कुल भी ठीक नहीं होता है। यहाँ पे क्या होता है, स्टॉप लॉस से ज्यादा यहाँ पर प्रीमियम डीके के वजह से बिगिनर लॉस करते हैं। तो ऐसे मार्केट के अंदर हमें ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। अब चलिए देख लेते हैं वन डे का चार्ट और फिर देखेंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, यानी कि इंट्राडे के बेस पर कौन-कौन सा लेवल निकल के आ रही है Bank Nifty के अंदर कल के दिन ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं वन डे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वन डे के चार्ट पर आ चुके हैं। आज जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है कल के दिन bank Nifty gap up opening हो सकती है। अगर आप लोगों ने आज के दिन पुट होल्ड कर रखा है तो कल के दिन नौ पंद्रह पे मार्केट ओपन होगी, नौ बीस में अपना पोजीशन को काट ले। ठीक है दोस्तों, और कल के दिन Bank Nifty अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है पुट साइड के तरफ, जहां भी मिले आप लोगों को पुट बाई कर लेना है। ठीक है दोस्तों, अब चलिए अब हम देख लेते हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, यानी कि इंट्राडे के बेस पर कौन-कौन सा लेवल निकल के आ रही है कल के दिन ट्रेड करने के लिए Bank Nifty के अंदर। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन Bank Nifty के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening होती है वो कौन सा लेवल होगा, वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है इकतालीस हजार छह सौ इकतीस का। अगर इसके ऊपर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होती है तो आप लोगों को अच्छा खासा पुट साइड की तरफ मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो आप लोगों को ऐसे कंडीशन में यहाँ पे क्या करना है, अगर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होती है इस लेवल पे तो आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है। आप लोगों को कॉल यहाँ पर इमीडिएट बाय नहीं करना है। आप लोगों को कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो टारगेट आप लोगों को यहाँ पर रह सकता है सिर्फ सौ पॉइंट का। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है इकतालीस हजार पाँच सौ पचास का और उसके बाद आप लोग कॉल साइड की तरफ जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब सपोज कर लीजिए अगर इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है Bank Nifty और इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। आप लोगों को पुट कब बाई करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने जाएगी और यहाँ पर रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी तब आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो टारगेट आप लोगों का यहाँ पे रह सकता है जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है।
इकतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं। और एसएल जो लगाना है आप लोगों को यहाँ पर स्ट्रिक्ट एसएल लगाना है इकतालीस हज़ार सात सौ पचास का आप लोगों को एसएल लगा करके पुट साइड की तरफ जा सकते हैं और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है इकतालीस हज़ार चार सौ पाँच का। अगर इसके नीचे कल के दिन Bank Nifty गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाई करना है। आप लोगों को पुट कब बाई करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने जाएगी और यहाँ पर रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 100 पॉइंट का टारगेट आप लोगों को रखना है। और एसएल की बात करें तो एसएल आप लोग यहाँ पर लगा सकते हैं इकतालीस हज़ार पाँच सौ का, और उसके बाद आप लोग पुट साइड की तरफ जा सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन गैप डाउन खुलने के बाद इस लेवल पर नहीं सस्टेन कर पाती है Bank Nifty और इसको ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को कॉल कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो टारगेट आप लोगों का यहाँ पर रह सकता है, जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है इकतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे का। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है इकतालीस हज़ार तीन सौ दस का, और उसके बाद आप लोग कॉल साइड की तरफ जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन bank Nifty little bit gap up या लिटिल बिट गैप डाउन या फ्लैट खुलती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को क्या करना है? तो देखिए दोस्तों, ये वाला जोन होगा, जो कि जोन है इकतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे से लेकर के इकतालीस हज़ार चार सौ पाँच के बीच में खुलती है। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है, या तो एक पर्टिकुलर लेवल यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं, और या फिर एक पर्टिकुलर लेवल यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। सपोज करिए इकतालीस हज़ार चार सौ चौरानवे का लेवल यहाँ पर ब्रेकआउट कर जाती है, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय करें, वो भी कम क्वांटिटी के साथ। और टारगेट की बात करें तो सिर्फ आप लोगों को 100 पॉइंट का टारगेट रखना है। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है इकतालीस हज़ार चार सौ पाँच का, या फिर ये वाला लेवल अगर ब्रेकडाउन करती है जो कि लेवल है इकतालीस हज़ार चार सौ पाँच का, तब आप लोग यहाँ पर पुट बाई कर सकते हैं और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा पुट बाइंग करने का। और टारगेट की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पे सिर्फ 100 पॉइंट का टारगेट रखना है। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है इकतालीस हज़ार पाँच सौ का, और उसके बाद आप लोग पुट साइड की तरफ जा सकते हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ Bank Nifty के सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो चलिए दोस्तों आप चलते हैं, देख लेते हैं निफ्टी का क्या हालचाल है और कल के दिन निफ्टी के अंदर कैसा कामकाज हो सकती है। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं निफ्टी के चार्ट पर।
तो देखिए दोस्तों, अब हम निफ्टी के चार्ट पर आ चुके हैं। निफ्टी भी आज के दिन गैप अप खुली और उसके बाद ये वाला मूवमेंट अच्छा मूवमेंट दिखाई और फिर यहाँ पे साइडवेज के अंदर फंस चुकी थी, जो कि एक बिगिनर के लिए ये सही मार्केट नहीं है। ऐसे मार्केट के अंदर ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए। अब चलिए देख लेते हैं वनडे का चार्ट और फिर देखेंगे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर, यानी कि इंट्राडे के बेस पर कौन कौन सा लेवल निकल के आ रही है कल के दिन ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं वनडे के चार्ट पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम वनडे के चार्ट पर आ चुके हैं। आज जो कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, एक बुलिश कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जिससे हमें यह इंडिकेशन मिल रहा है जो कल के दिन Nifty 50 gap up opening हो सकती है। अगर आप लोगों ने आज के दिन पुट होल्ड कर रखा है तो कल के दिन 9:15 पे मार्केट ओपन होगी, 9:20 में अपना पोजीशन को काट ले। अगर कल के दिन गैप अप ओपनिंग होती है निफ्टी 50 तो आप लोगों को अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है पुट साइड की तरफ। तो चलिए दोस्तों, अब हम देख लेते हैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर, यानी कि इंट्राडे के बेस पर कौन कौन सा लेवल निकल के आ रही है कल के दिन निफ्टी के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो देखिए दोस्तों, अब हम पांच मिनट के टाइम फ्रेम पर आ चुके हैं। अब चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सा लेवल इंपॉर्टेंट निकल के आ रही है कल के दिन निफ्टी के अंदर ट्रेड करने के लिए। तो देखिए दोस्तों, अगर कल के दिन Nifty 50 gap up opening होती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 17,900 का। अगर इसके ऊपर गैप अप ओपनिंग होती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाई करना है। कल के दिन अगर गैप अप ओपनिंग होती है निफ्टी 50 इस लेवल पे तो आप लोगों को अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है पुट साइड की तरफ। तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को कॉल कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो आप लोगों को सिर्फ 50 पॉइंट का यहाँ पे टारगेट रखना है। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है 17,860 का, और उसके बाद आप लोग यहाँ पर कॉल साइड की तरफ जा सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए इस लेवल पर गैप अप ओपनिंग होने के बाद इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है निफ्टी 50 और इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहां पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को पुट कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने जाएगी और यहां पर रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी तब आप लोग यहां पर पुट बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो टारगेट आप लोगों का पहला यहाँ पे रह सकता है, जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है 17,862 का। और उसके बाद आप लोग यहाँ पर एसएल को ट्रेल कर सकते हैं और यहाँ पर आप लोगों को एसएल लगाना है 17,920 का एसएल लगा करके आप लोग पुट साइड की तरफ जा सकते हैं। और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी रहेगा कल के दिन पुट बाइंग करने का, अगर कल के दिन Nifty 50 gap up opening होती है उस कंडीशन में। ठीक है दोस्तों, ये तो हो गया गैप अप वाला सिनेरियो। अब सपोज कर लीजिए अगर कल के दिन निफ्टी 50 गैप डाउन खुलती है, वो कौन सा लेवल होगा? वो होगा ये वाला लेवल, जो कि लेवल है 17,800 का। अगर इसके नीचे गैप डाउन खुलती है तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट पुट नहीं बाय करना है। आप लोगों को पुट कब बाय करना है? जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने जाएगी और यहाँ पर रेड कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो आप लोगों का यहाँ पे टारगेट रह सकता है सिर्फ 50 पॉइंट का। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है का। उसके बाद आप लोग पुट साइड की तरफ जा सकते हैं। अब सपोज कर लीजिए गैप डाउन खुलने के बाद निफ्टी 50 इस लेवल पर सस्टेन नहीं कर पाती है और इस लेवल को ब्रेकआउट कर देती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर इमीडिएट कॉल नहीं बाय करना है। आप लोगों को कॉल कब बाय करना है, जब इस लेवल पर दोबारा रिट्रेसमेंट करने आएगी और यहाँ पर ग्रीन कैंडल के अंदर स्ट्रेंथ होगी, तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो टारगेट आप लोगों का यहाँ पे रह सकता है जो कि आज का क्लोजिंग प्राइस है सत्रह हज़ार आठ सौ बासठ का। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है सत्रह हज़ार सात सौ सत्तर का और उसके बाद आप लोग एक टारगेट के लिए जा सकते हैं और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये तो हो गया गैप अप और गैप डाउन वाला सिनेरियो। अगर कल के दिन निफ्टी 50 फ्लैट खुलती है, लिटिल बिट गैप अप या लिटिल बिट गैप डाउन खुलती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पे ना तो कॉल बाय करना है ना तो पुट बाय करना है। देखिए दोस्तों सत्रह हज़ार आठ सौ बासठ से लेकर के सत्रह हज़ार आठ सौ के बीच में खुलती है, तो ऐसे कंडीशन में आप लोगों को यहाँ पर ना कॉल बाय करना है ना पुट बाय करना है। आप लोगों को यहाँ पर वेट करना है, या तो एक पर्टिकुलर लेवल यहाँ पर ब्रेकआउट करेगी तब आप लोग यहाँ पर कॉल बाय कर सकते हैं, या फिर एक पर्टिकुलर लेवल यहाँ पर ब्रेकडाउन करेगी तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं। सपोज कर लीजिए अगर सत्रह हज़ार आठ सौ बासठ का लेवल यहाँ पर ब्रेकआउट कर जाती है तब आप लोग यहाँ पर कम क्वांटिटी के साथ कॉल बाय कर सकते हैं। और टारगेट की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों का टारगेट रह सकता है सिर्फ 50 पॉइंट का। और एसएल की बात करें तो आप लोगों को यहाँ पर एसएल लगाना है सत्रह हज़ार आठ सौ बीस का और उसके बाद आप लोग कॉल साइड की तरफ जा सकते हैं। या फिर सत्रह हज़ार आठ सौ का लेवल ये ब्रेकडाउन करती है तब आप लोग यहाँ पर पुट बाय कर सकते हैं और यहाँ पर आप लोगों को एसएल लगाना है सत्रह हज़ार आठ सौ पचास का। उसके बाद आप लोग पुट साइड की तरफ जा सकते हैं और ये अच्छा अपॉर्चुनिटी होगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ Bank Nifty और निफ्टी के सारे लेवल आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग अपने चार्ट के ऊपर ये सारे लेवल मार्क कर लें ताकि कल के दिन आप लोगों को कामकाज आ सकती है। तो दोस्तों अगर वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें, बेल आइकन के ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जरूर क्लिक कर लें। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ है तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस चैनल के अबाउट सेक्शन में मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।